तो गाइज आज की इस वीडियो में Bullet Connector को वायर से कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो सबसे पहले इसको कनेक्ट करने के लिए हमें इस प्रकार से लकड़ी में इसी साइज़ का होल कर लेना होगा। तो जैसे कि इसमें अच्छी तरीके से ये बैठ सके, आप देख सकते हैं। और फिर इसमें लगाने के बाद में हमें क्या करना है कि तो इसे सोल्डरिंग करने के लिए हमें ज़्यादा वाट का सोल्डरिंग रहना ज़रूरी है। और इस प्रकार से एक होल होता है छोटा सा, वहीं पे सोल्डर को लगा के रखेंगे जब तक कि इसमें का जो पिघल ना जाए। इसके बाद इस वायर को लगा के रखेंगे ठंडा होने तक। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से आप अच्छी तरीके से सोल्डरिंग कर सकते हैं, Bullet Connector को लगा सकते हैं। तो चलिए दूसरा वाला वायर भी हम लगा लेते हैं, इसके ब्लैक वाला वायर का। तो इस प्रकार से आप आसानी से इसमें सोल्डरिंग कर सकते हैं। यहाँ पे होल में टच करने के बाद जब तक ये सोल्डरिंग वायर पिघल ना जाए उसमें से, तब तक उसी तरह रखना है। इसके बाद इसे लगा करके और थोड़ा देर तक रहने देना है। तो आप देख सकते हैं इतना अच्छी तरीके से आप सोल्डरिंग कर सकते हैं। इसके बाद हीट सिंक ट्यूब उसमें कट करके इस प्रकार से लगा लेंगे और इसे लगाने के बाद में हमें हॉट एयर गन से इस पर एयर देना है। तो गाइज इस प्रकार से अपने ईएससी या फिर मोटर में Bullet Connector को कनेक्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।